हरे कृष्ण मित्रों, हरे कृष्णा। साल 2021 9 जनवरी को है साल की पहली एकादशी, जिसे हम सफला एकादशी बोलते हैं। दिन शनिवार के दिन सफला एकादशी पड़ रही है। पौष मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को हम सफला एकादशी बोलते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने साक्षात स्वयं कुरुक्षेत्र में अर्जुन को बताया है कि एकादशी में मैं सफला एकादशी को सबसे सफल और मोक्षदायक एकादशी मानता हूँ। भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि साक्षात मैं उनको, उनकी पूजा को विशेष रूप से ग्रहण करता हूँ, जो सफला एकादशी के दिन मेरी पूजा करते हैं। सफला एकादशी के दिन मित्रों क्या करना है और क्या नहीं करना है, मैं आपका आध्यात्मिक मित्र Acharya Shailesh Tiwary आपको बताने आया हूं कि सफला एकादशी के दिन विशेष रूप से चावल का परित्याग करना है। इस दिन यह साल 2021 की पहली एकादशी है। सफला एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु की पूजन करना है। एक दिन पहले से भगवान विष्णु का यह महामंत्र ओम भगवते वासुदेवाय नमः, इस महामंत्र का ज़्यादा से ज़्यादा जप करें। शुक्रवार की रात्रि से ही भगवान विष्णु जी का यह महामंत्र ओम भगवते वासुदेवाय नमः का जप करें और शनिवार के दिन प्रातःकाल स्नान करके घर में एक घी का दीपक जलाएं। इस दिन चावल का परित्याग करें, अन्न का परित्याग करें, फलाहार करें और अगर बन सके तो पूर्ण रूप से निराहार रह करके भगवान विष्णु की पूजन करें। गंगा जी अगर नज़दीक हैं तो गंगा जी में स्नान करें, अगर गंगा जी नज़दीक नहीं हैं तो आप अपने घर में माँ गंगा को आवाहन करके स्नान करें। इस दिन मांस मछली का परित्याग करना जरूरी है। जो आपके नज़दीक मांस मछली का जो है ग्रहण कर रहे हैं उनको त्यागने के लिए आप उन्हें बताएं। इसके साथ साथ इस दिन कोई नशा पान नहीं करना चाहिए। इस दिन विशेष रूप से कोई भोग विलासिता का चीज़ों को उपयोग नहीं करना चाहिए। अपने घर में ब्रह्मचर्य का पालन करके श्री हरि विष्णु जी का विशेष रूप से महामंत्रों का जप करना चाहिए। मस्तक पर चंदन और केसर का तिलक लगाना चाहिए। घर में घी का दीपक जलाना चाहिए और विशेष रूप से भगवान विष्णु का जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके महामंत्र का जप करना चाहिए। सफला एकादशी साल 2021 की पहली एकादशी है। इस दिन भगवान विष्णु के जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके जप करें, भगवान विष्णु का चतुर्भुज रूप का पूजन करें तो भगवान विष्णु की विशेष अनुकंपा आपके ऊपर और आपके परिवार के ऊपर होगी। साल 2021 आपके लिए सफल होगा। हरे कृष्णा। ओम भगवते वासुदेवाय नमः इस महामंत्र का इस दिन ज़्यादा से ज़्यादा जप करें। हरे कृष्णा।